Hey guys welcome to Physics in Playground. अभी हम लोग के पास टोटल फोर मंथ बचा और यार ये फोर मंथ ना पूरे अच्छे से करना, फिर लाइफ में दोबारा कभी नहीं आएगा, ये पहले क्लियर कर देता हूँ। तो इसमें थोड़ा सा मेहनत कर लो, थोड़ा हार्ड वर्क ज़्यादा कर लो, थोड़ा सेक्रीफाइसेस ज़्यादा कर लो, बट जो इसके बदले में आपको मिलेगा ना वो कोई नहीं दे सकता है, कोई नहीं दे सकता है, एक बात याद रखना, समझे। आपको नीट में फोर मंथ बचा हुआ है, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, फर्स्ट ऑफ अगस्त को एग्जाम है। आपको जैसे भी करना है सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी करना ही होगा। ये बहुत ज़्यादा मार्क्स मार्क्स लग रहा होगा, बहुत ज़्यादा स्कोर है, बट अभी के टाइम में इतना लाना ही पड़ेगा, समझे। तो कैसे लाना है, कैसे क्या करना है, वो सारा कुछ बताऊंगा मैं। बायो में तीन सौ साठ में तीन सौ साठ, ये अभी मेरा सपना है, ये मेरा ड्रीम है जो कि आप लोग ही कर सकते हो। और आप लोग बहुत आसान से, बहुत अभी जैसे पेपर बन रहा है ना, बहुत ईजिली आप लोग स्कोर कर सकते हो तीन सौ साठ में तीन सौ साठ। छः टॉपिक जो छः यूनिट है ना, cytology, genetics, repro, animal physiology, living world, ecology, इनको अच्छे से कर लेना है। करना कैसे है, क्या क्या करना है, ये पहले वो हम लोग देख लेते हैं, किस बुक से क्या करना है। बायोलॉजी में एनसीईआरटी ही पढ़ना है, एनसीईआरटी के अलावा कुछ नहीं पढ़ना है। बाकी ये जो छः टॉपिक है इनको अच्छे से कवर करने के लिए अगर इसमें कर लेते हो ना, ये जो छः यूनिट है अगर इसको कर लेते हो, इसका एक भी क्वेश्चन गलत करके नहीं आते हो तो तीन सौ साठ में तीन सौ साठ कंफर्म रखो, आएगा ही आएगा। बाकी का जो चार यूनिट है पीआईपी से एक भी क्वेश्चन इधर नहीं जाएगा, समझे। वो टोटल वो मुझे मालूम है, खुद के मेहनत पे भरोसा है मुझे मुझे कि क्वेश्चन बहुत सारे आएंगे, बट वो जो चार टॉपिक है सारे के सारे कॉपी पेस्ट आएंगे। कम्युनिटी पोस्ट पे जितने भी, कम्युनिटी पे जितने भी क्वेश्चन अपलोड होते हैं वो सारा क्वेश्चन करते जाओ, बहुत इंपॉर्टेंट है, समझे। वहाँ से सारा कुछ मिल जाएगा। तो उस चार टॉपिक का या यूनिट का टेंशन ना लो, मेन है ये, समझे। तो उसको थोड़ा सा ट्रू मैंस अगर बुक होगा तो वहाँ से देख लेना, और बायोलॉजी एनसीईआरटी पढ़ना ही पढ़ना। फिर आता है previous year question. Previous year question बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जब सॉल्व करते हो तो उसके ए बी सी डी जो चार ऑप्शन है, चारों ऑप्शन के बारे में पढ़ो। और कब कब का करना है, दो हज़ार सोलह से लेकर के दो हज़ार बीस, बस इतना सारा ऑप्शन आपको याद होना चाहिए। सारे ऑप्शन, कौन सा क्वेश्चन में कितने ऑप्शन थे और उस ऑप्शन के बारे में आपको सब कुछ आना चाहिए। सिर्फ और सिर्फ पाँच साल का करना है। दो हज़ार सोलह में दो बार हुआ था, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, ठीक है। टोटल छः पेपर होते हैं पाँच साल में। बस इतना कर जाओ, उसके हर एक ऑप्शन आपको मालूम होना चाहिए कि इस क्वेश्चन में चार ऑप्शन थे और कौन कौन से ऑप्शन थे और वो ऑप्शन क्या क्या होता है, लाइक पार्थेनोकार्पी, पार्थेनोजेनेसिस, एपोमिक्सिस और पोलीएम्ब्रियोनी। ऐसा कुछ एक क्वेश्चन में दे दिया है, चार ऑप्शन दे दिया, उसका आंसर होगा पार्थेनोजेनेसिस। तो इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ पार्थेनोजेनेसिस के बारे में पढ़े, पार्थेनोकार्पिक फ्रूट क्या होता है, ट्रू फ्रूट क्या होता है, फॉल्स फ्रूट क्या होता है, ऐसे सारा कुछ पढ़ना है। एपोमिक्सिस किसे बोलते हैं, क्योंकि ये 2016 में पूछ चुका है और इसे ऑप्शन बना करके 2019 या 20 में दिया हुआ है। तो इस तरीका से सारे ऑप्शंस पढ़ना है। सारे ऑप्शंस पढ़ने के बाद फिर एनसीईआरटी जा करके पढ़ना है, एनसीईआरटी नहीं छोड़ के जाना, सिंपल सी है। और फिर लास्ट में पीआईपी के नोट्स और कम्युनिटी पे जो क्वेश्चन अपलोड होते हैं वो कर लो। 360 में 360 बायो में कंफर्म रखो। फिजिक्स में, फिजिक्स में थियोरेटिकल एनसीईआरटी ही पढ़ना है। एनसीईआरटी में जितने भी थ्योरी दे रखे हैं वो पढ़ो। कॉन्सेप्ट आपको H C Verma, Halliday, Resnick and Walker से पढ़ो। टाइम पूरा है, ऐसा मत बोलना कि टाइम नहीं है, बहुत पिटाई खाओगे, समझे? क्योंकि यार डॉक्टर बनना आपको, समझ रहे हो ना। टोटल 19 सब्जेक्ट, कितना सब्जेक्ट? 19 सब्जेक्ट को 20 दिनों में रिवाइज करना होता है। नीट पीजी का एग्जाम दोगे तो पूरा का पूरा बीआरएस पैथोलॉजी। ऐसा अगर किसी को चाहिए होगा, कोई मेडिकल में है आपसे, तो एमएलई के लिए, एमएलई के लिए बेस्ट बुक है मेरे पास है, तो वो ले सकते हैं आप लोग। बीआरएस पैथोलॉजी बेस्ट बुक है वो, उसको मैंने टोटल 20 से 25 दिन में कवर किया था, पूरा का पूरा पैथो, समझे। रिव्यू बुक अगर डेली 15 पेज पढ़ते हो आप लोग तो 25 से 30 दिन में आप लोग बहुत इजीली वो कवर कर दोगे, समझे। और बहुत अच्छा है, उसके न्यूमेरिकल भी अच्छे खासे, जो कि आपके कम्युनिटी पे भी अपलोड करता हूँ, इजी इजी कुछ कुछ मिल जाते हैं। तो, तो यहाँ पे आते हैं, समझ गए बोलना क्या था कि H C Verma, Halliday, Resnick and Walker time पूरा है, कोई भी कॉन्सेप्ट ना समझ में आए तो ये बुक यूज़ कर सकते हो। फॉर्मूला के लिए पीआईपी का नोट, पीआईपी का नोट पढ़ना है, मतलब पढ़ना है, सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूला याद करना है। फॉर्मूला ही आपको फिजिक्स में स्कोर दिलाएगा, इस बात को याद रखना। जितना फॉर्मूला आपको आएगा उतना ज़्यादा फिजिक्स में मार्क्स आएगा। न्यूमेरिकल डीसी पांडे, एनसीईआरटी का मैकेनिक्स कर लेना। मैकेनिक्स एनसीईआरटी में इंटरनल जो क्वेश्चन दे रखे हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कॉपी पेस्ट क्वेश्चन पूछा गया है 2017 में। Work power energy, Newton's law of motion और ग्रेविटेशन, ये तीन टॉपिक के उठा करके देख लेना एनसीईआरटी बुक और क्वेश्चन पेपर आप लोगों को मिल जाएगा। तीनों टॉपिक से कॉपी पेस्ट आया था एनसीईआरटी, ठीक है। तो एनसीईआरटी से पढ़ लेना, मैकेनिक्स का क्वेश्चन भी कर लेना सारा कुछ। और फिर पीआईपी का न्यूमेरिकल्स करना ही करना है। Previous year question JEE and NEET, previous year question किसके, जेई और नीट के भी लगाने हैं। केमिस्ट्री में 100% पीआईपी आएगा, ये मैं करवा दूंगा। अप्रैल के मंथ में आपका कैम कंप्लीट हो जाएगा, समझे। फिर इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक और फिजिकल टोटल आपको एनसीईआरटी से पढ़ना है। एंड लास्ट में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जेई और नीट के लगा लेना है, समझे। अब कितने टॉपिक इंपॉर्टेंट है फिजिक्स कैम के वो भी देख लेते हैं। Electrostat, current electricity, alternating current, magnetics, modern physics, optics, S H M and waves. चार क्वेश्चन ये देगा, चार क्वेश्चन ये देगा, पाँच से छः क्वेश्चन ये देंगे, पाँच क्वेश्चन से चार क्वेश्चन ये देंगे। ये टोटल तीन दो पाँच, three two three current electricity और दो आपका अल्टरनेटिंग करंट फॉर्मूला आएगा तो अल्टरनेटिंग करंट के क्वेश्चन बनेंगे। थोड़ा कैलकुलेटिव होगा तो कैलकुलेशन थोड़ा स्पीडली करना। तीन क्वेश्चन यहाँ से आएँगे तो अच्छा खासा यहाँ से क्वेश्चन बन रहा है इतना। Newton law of motion, work power energy, circular motion, collision, gravitation, ये भी अच्छा खासा क्वेश्चन देगा, कॉम्बाइन करके पढ़ो हो जाएगा। Rotation three to four question आएँगे या मे बी टू क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं। Thermodynamics, K T G, S T, heat transfer बोलते हैं, काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेज और थर्मोडायनेमिक्स, ये टोटल मिला करके फाइव टू सिक्स क्वेश्चन आएँगे। फॉर्मूला सिर्फ याद करके जाना है, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। बाकी सभी पढ़ लेना, बट इतना तो करना ही करना है, इसको छोड़ के नहीं जाना है। फिजिकल केमिस्ट्री में आप लोगों को electrochemistry, chemical kinetics, thermodynamics, equilibrium, solid state, atomic structure, solution, surface chemistry, हर साल क्वेश्चन आते हैं इन टॉपिक से और 2021 में भी आएगा इन टॉपिक से। तो ये सारा कुछ कवर कर लो, पीआईपी पर डला हुआ है सब कुछ, JEE mains previous year notes डला हुआ है, सारा कुछ डला हुआ है। एग्जाम है फिजिकल केमिस्ट्री का, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट डला हुआ है। कॉपी पेस्ट भी पूछे गए हैं बहुत ईयर में, 2019 और 2020 में कॉपी पेस्ट क्वेश्चन भी आया है इन जो पीआईपी पे डला हुआ उन क्वेश्चन से। इनऑर्गेनिक में chemical bonding, P S and D block और कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, ये तीनों इंपॉर्टेंट है। तीनों में मैक्सिमम इंपॉर्टेंट है chemical bonding and coordination compound. 2018 में पाँच क्वेश्चन आया था कोऑर्डिनेशन कंपाउंड से और एक या दो क्वेश्चन आया था केमिकल बॉन्डिंग से, तो टोटल कितने हो गए, सेवन क्वेश्चन आ गए दो टॉपिक से, समझे। तो इसलिए ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद इसमें कोई इंपॉर्टेंट है तो वो है पी ब्लॉक, फिर है एस, फिर है डी। ऑर्गेनिक में GOC hydrocarbon, halo alkane, halo arene, अगर इतना कर लेते हो तो बहुत मार्क्स आएगा, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं इससे। तो ये टॉपिक बहुत अच्छे से कर लेना, तब आपका जो नीचे के टॉपिक है वो सारा कुछ क्लियर होगा। Alcohol, phenol and ether, nitrogen containing compound बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी तीन क्वेश्चन दे करके जाएगा। Ketone, aldehyde and carboxylic, polymers और बायोमोलिक्यूल्स, दो क्वेश्चन आना ही आना, एक क्वेश्चन पॉलीमर से और एक क्वेश्चन बायोमोलिक्यूल से, समझे। तो ये सारा कुछ अब बोलोगे बहुत सारा कुछ लिखा हुआ है तो करना पड़ेगा यार, इतना स्कोर करना है तो आपको सारा कुछ करना पड़े, पड़ेगा। इसके अलावा जो टॉपिक बच रहे हैं वो भी आपको करना, बट ये इम्पोर्टेंट है। So thanks and best of luck for your exam. इतना कर लो, कैसे क्या करना है सारा कुछ मैंने बता दिया।